बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, सीडीएससी की रिपोर्ट में एक बड़ा खुलासा किया गया है। Paracetamol जो टेबलेट है वो Quality Test में फेल हो गई है। Sugar, high BP, calcium D three भी Quality Test में फेल हो गई है। बड़ा झटका लगा है, कह सकते हैं आम लोगों की सेहत से किस तरीके से खिलवाड़ किया जा रहा था उसको आप इस रिपोर्ट के खुलासे से समझ सकते हैं। तिरपन दवाइयाँ Quality Test में फेल हो गई हैं। Paracetamol सहित तिरपन दवाएं जो हैं वो Quality Test में फेल पाई गई हैं। इनमें विटामिन, शुगर और ब्लड प्रेशर की दवाओं के अलावा एंटीबायोटिक्स भी शामिल हैं। देश की सबसे बड़ी ड्रग रेगुलेटरी बॉडी यानी central drugs standard control organisation CDSCO ने अपनी रिपोर्ट में बड़ा खुलासा किया है और चौंकाने वाला यह खुलासा है कि आम लोगों की सेहत से किस तरीके से खिलवाड़ किया जा रहा है। और देखिए, कैल्शियम, Paracetamol, ऐसा कोई शख्स नहीं होगा जो Paracetamol टेबलेट यूज ना करता हो। लगभग हर छोटी मोटी ज़रूरत या फिर कह सकते हैं शरीर में हर छोटी मोटी हलचल पर Paracetamol टेबलेट का यूज किया जाता है। लेकिन अब देखिए किस तरीके से चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। तिरपन दवाएं Quality Test में फेल पाई गई हैं। सीडीएससीओ की लिस्ट में कैल्शियम और vitamin D three supplements, anti diabetes की गोलियां और हाई ब्लड प्रेशर की दवाएं शामिल हैं जो आम लोगों की सेहत से खिलवाड़ कर रही हैं। बैन की गई दवाओं की लिस्ट की बात करें तो इनमें एंग्जाइटी भी शामिल की जाने वाली क्लोनाजेपाम टेबलेट, दर्द निवारक डिक्लोफेनेक, सांस की बीमारी के लिए इस्तेमाल होने वाली एम्ब्राक्सोल, एंटी फंगल फ्लूकोनाजोल और इसके अलावा कुछ मल्टीविटामिन टेबलेट भी शामिल हैं। इसके अलावा कई कैल्शियम की भी दवाएं शामिल हैं जो Quality Test में फेल पाई गई हैं। फिलहाल अड़तालीस दवाओं की सूची जारी की गई है। फिलहाल फेल तो तिरपन दवाइयां हुई हैं, लेकिन अड़तालीस सूची जारी की गई है। इनमें पेट के इन्फेक्शन के लिए दी जाने वाली दवा मेट्रोनिडाजोल भी शामिल है जो जांच में फेल हो गई है। हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स लिमिटेड इसे बनाती है। इसी तरह टारेट फार्मास्यूटिकल्स की सेलकॉल टेबलेट्स भी जांच में फेल पाई गई है। और देखिए किस तरीके से कौन सी दवाएं फेल पाई गई हैं वो हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। इनको आप देखकर समझ सकते हैं कौन सी दवाएं फेल हुई हैं। इनमें विटामिन सी और विटामिन डी की थ्री टेबलेट जो है वो भी शामिल हुई है। किस तरीके से जो अहम दवाएं फेल हुई हैं वो हम आपको बता रहे हैं। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी टेस्ट में फेल पाई गई है। इसके अलावा विटामिन सी सॉफ्ट जेल भी जो है टेस्ट में फेल पाई गई है। इसके अलावा एंटी एसिड फैंडी ये भी टेबलेट को फेल पाया गया है, यानी इनकी चीज़ें वो है मानक के हिसाब से तय नहीं पाएंगी। फिलहाल Paracetamol जिस टेबलेट की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वो Paracetamol आईपी पाँच सौ एम जी पूरी तरीके से फेल हो गई है और प्रतिबंध लगाने की बात कही जा रही है। डायबिटीज़ की दवा ग्लिमेपिराइड भी फेल पाई गई है। ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं किस तरीके से इन दवाओं को जो है फेल पाया है। तो पांच ऐसी दवाएं हैं जिन पर एफडीसी दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। इनमें मैकेनामिक एसिड यानी Paracetamol इंजेक्शन जो है उस पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके अलावा सेटिरिजन एचसीएल और इसके अलावा Paracetamol प्लस फेनिलफ्रीन एचसीएल, इस पर भी प्रतिबंध लगा है। इसके अलावा लेवोसिट्रिजन, इसके अलावा फेनिलफ्रीन एचसीएल Paracetamol, इस पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रतिबंध लगा है वो Paracetamol की टेबलेट्स पर लगा है और किस तरीके से ये शरीर को नुकसान पहुंचा रही थी इनको आप आ, समझ सकते हैं। तो हेयर ट्रीटमेंट से लेकर एंटीबॉडी तक जितनी भी दवाएं शामिल हैं वो सब फेल पाई गई हैं और ये बड़ा खुलासा हुआ है। तो खुलासा कैसे हुआ एक बार वो भी हम आपको बता देते हैं कि खुलासा कैसे इसका किया गया है। दरअसल जो CDSCO है उसने अपनी साइट एक लिफ्ट पर एक जारी की है जिसमें बताया गया है कि Paracetamol, पैंडी और कैल्शियम सप्लीमेंट सहित तिरपन दवाएं क्वालिटी चेक जब इनका किया गया तो क्वालिटी चेक में ये पूरी तरीके से फेल पाई गई हैं। जाहिर है इन दवाओं को को लेकर सुरक्षा संबंधी चिंताएं पैदा हो गई हैं। आम आदमी सोच रहा है कि भला क्या ना खाएं और क्या ना सोचें, जो उन लोगों ने इन दवाओं का इस्तेमाल किया है उन पर इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होंगे और कितना बड़ा उनका कह सकते हैं नुकसान हो सकता है, उनको नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो कुल मिलाकर ये आम लोगों की सेहत से खिलवाड़ किया जा रहा है। कुछ कंपनियां तो ऐसी पाई गई हैं जो कह सकते हैं नामी कंपनियां हैं जिनके नाम शामिल हैं। तो कुल मिलाकर कुछ कंपनियां ऐसी हैं जिनकी दवाओं की सप्लाई पर रोक लगा दी गई है। अगर उन दवाओं की बात करें तो इनमें मैसर्स अग्रोन रेमेडीज़ की कफ सिरप व क्लोरोफेमिकल आई ड्रॉप है और इसके अलावा मैसर्स अलायंस बायोटेक की हाइड्रोकोर्टिसोन सोडियम इंजेक्शन भी शामिल है। इसके अलावा मैसर्स एनर्जी लाइफ साइंस की आर्टसुनेट इंजेक्शन भी शामिल है। तो कुल मिलाकर दवाएं भी शामिल नहीं है, कई ऐसे इंजेक्शन शामिल हैं जिन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तिरपन दवाएं Quality Test में पूरी तरीके से फेल पाई गई। आपको ध्यान होगा जब अभी हाल ही में बाबा रामदेव की कंपनी पर पतंजलि के कई प्रोडक्ट जो है टेस्ट में फेल पाए गए थे, उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था और तब चर्चा में आ गया था। लेकिन अब देखिए यहाँ पर तिरपन ऐसी दवाई हैं, कह सकते हैं अंग्रेजी दवाई हैं जिनका हम इस्तेमाल आ, कह सकते हैं डेली तो नहीं लेकिन हर हफ्ते कहीं ना कहीं कर ही लेते हैं। लेकिन अब देखिए सभी दवाएं जो हैं वो फेल पाई गई हैं और ड्रग रेगुलेटर की ओर से Quality Test में दवाएं फेल पाई गई हैं। इनमें कई ऐसे नाम हैं, कौन सी कंपनियां कौन सी दवाई बनाती हैं हम आपको ये भी बता देते हैं। इनमें Hetero drugs, Alkem laboratories, Hindustan antibiotics limited इसको बनाती है। इसके अलावा Karnataka antibiotics and pharmaceutical limited ये भी जो है कह सकते हैं प्रतिबंधित पाई गई है। इनकी भी दवाइयाँ जो Quality Test में पूरी तरीके से फेल पाई गई हैं। तो तिरपन दवाइयाँ ऐसी जो हैं वो फिलहाल Quality Test में पूरी तरीके से फेल पाई गई हैं। अब देखना ये होगा।
कि सरकार या फिर विभाग क्या एक्शन लेता है इन कंपनियों के खिलाफ, क्योंकि दवाइयाँ जो हैं वो ज़्यादातर रोज़मर्रा में लोग इस्तेमाल करते हैं, तो जाहिर सी बात है लोगों को नुकसान भी पहुंचा सकती हैं। इसके अलावा पेट संक्रमण में खाई जाने वाली कई दवाइयाँ जो हैं वो कह सकते हैं फेल पाई गई हैं टेस्ट में। तो इसी तरीके से बच्चों को जो दवाइयाँ दी जाती हैं वो भी टेस्ट में फेल हो गई हैं। प्रयोगशाला ने हैदराबाद में एक हेटेरो सेपो एक्सपी पचास ड्राई सस्पेंशन घटिया गुणवत्ता करार दिया गया है। इस दवाई को बच्चों को दी जाती है। तो कुल मिलाकर ये दवा जो है वो बैक्टीरियल संक्रमण में बच्चों को दी जाती है। फिलहाल ये भी फेल पाई गई है। और इससे पहले आपको याद होगा जब अगस्त में एक सौ छप्पन दवाएं जो हैं बैन कर दी गई थी। अभी अगस्त में ही जो है ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने एक सौ छप्पन फिक्स दवाओं को प्रतिबंध लगा दिया लगाया था। उस उस वक्त एफडीसी ने कहा था कि जिसमें दो या दो से अधिक दवाओं के केमिकल यानी सॉल्ट को निश्चित अनुपात में मिलाकर बनाया जाता है। इस सूची में एसेल्फोन एक पचास एम जी और Paracetamol एक सौ पच्चीस एम जी टेबलेट शामिल था, उस पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया। तो कुल तिरपन ऐसी दवाएं हैं जिन पर फिलहाल Quality Test में फेल पाई गई और पांच ऐसी कंपनियां हैं जिनको प्रतिबंध कर दिया गया है, तत्काल प्रभाव से उन पर बैन लगा दिया गया है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।